हलो अब्रीबडी मैं हूँ शिल्पापुंडी अमेरिका के लुइबल सिटी से और अमेरिका की बात करें तो यहाँ पर हालाद बिल्कुल भी ठीक नहीं है 26,000 से जादा केसे और पिछल तीन-चार हफ्तों में यहाँ आकड़ा देखने को मिला है और रोज हजारों की संख्या में यहाँ पर न्यू केसे सामने आ रहे हैं हम शुरवात में जब यहाँ पर केसे मिले थे तो हम सोच रहे थे कि अरे अमेरिका में थोड़ना कुछ होगा लेकिन अब जो यहाँ पर हालात बन रहे हैं वो सच में डराने वाले हैं हाला कि ज़स्टेट में हम रहते हैं कैंटिकी में वहां पर करीब 90 केसेज मिले हैं लेकिन शुरुवात में जब यहां पर केसेज मिले थे उसी समय से यहां पर जो लोग हैं उन्होंने अपने आपको आईसोलेट करना शुरू कर दिया था और एमर्जनसी की कंडिशन में ही ल यहां पर बने हुए हैं लेकिन जो चीज यहां पर जो सबसे ज़्यादा डरा रही है वो यह है कि अमेरिका आप देखिए सुपर पावर है मेडिकली इतना ज़्यादा एडवांस कंट्री है पॉपुलेशन के मायनने में यहां पर कम पॉपुलेशन हैं डियर के कम पैरेज भगवान ना करे अगर इस तरह के हालात हिंदुस्तान में बनते हैं तो कैसे निप्टा जाएगा क्योंकि जस तरह से मेरी बात हो रही है अपने रिलेटव से फ्रेंड से मैं सोचल मीडिया पर देख रही हूँ अभी भी लोग वहां पर इस जो आपदा है कह सकते हैं इसे बहुत लाइटली ले रहे हैं कली मैं फेस्बुक पर देख रही थी किसी ने अपनी बहुत लोग लगाई थी गेट टुगेधर की फोटो लगा रहे हैं किसी ने लिखा था कोरोना वायरस ब्रेक हॉलीडे इस तरह के फोटो वहां पर लगाए जा रही हैं तो यानि कि अभ करोना से ने पटने के लिए तो आप मुझे लगता है कि वहां पर लोग गंभीरता को बिल्कुल नहीं समझ रहे हैं कि कितनी बड़ी मुसीबत उनके सर पर खड़ी है एक तरह की से वार वाली जो सिच्वेशन होती है आप बिल्कुल युद्ध के मुहाने पर खड़े केसे और रोज वहां पर बड़ी संख्या में वहां पर केसे मिल रहे हैं पूरी कोशिश यहां पर अमेरिक सरकार लगा रही है लेकिन हालात वही जो इटली और चाइना में थे वैसे ही यहां पर देखने को मिल रहे हैं तो आप प्लीज गंभीरता को समझ जिये कि कितनी हालात हो जाएंगे आप हमेशा बात जो इंडिया में हमेशा टसल चलती रहती है दो समिधाय के बीच के नहीं हमारा देश है नहीं हमारे देख लीजे युएस से आप देख लीजे हालात समझे आपको मौका मिलाए प्लीज आपको बस करना है कि आप घरों में रहिए ताकि आप इस बिमारी से बच सके और जो चेन एक फैली है इनफेक्शन की जो एक सदो दो से चार लगातार बन रही है उस चेन को आपको ब्रेक करना है आप गंभीरता को समझे